हेलो गाईज, माई नेम इस विक्रम, वेलकम सियू टू स्ट्राइप फोर प्रोग्रेस टॉपिक आपको पता लग क्या होगा, चलिए स्टार्ट करते हैं फरस्त मारा है अंटमान द्वीब समू इसके जो द्वीब हैं कैसे याद करेंगे, इसके लिए स्टोरी कुछ ऐसी है कि एक लड़का है जिसका एक्जाम क्लीर हो गया और वो इंट्रिव्यू देने गया है और इंट्रिव्यू लेने वाला कौन है? एक नारी है जो कि वहां की बॉस है तो वहां पे वो पहुंचा, तो जो बॉस थी उसने उससे पूछा कि आप कैसा फिल कर रहे हैं ये जोब के लिए तो वो कुछ बॉली निगा, उसके उपर लाइन मार रहा है, उसी को देखके जा रहा है बॉस को तो बॉस को लगा कि शायद माईक में प्रॉबलम होगी, तो उसने साउंड वाले को बोला कि ये जरा चेक करना इसको शायद तार अवगेरा में प्रॉबलम होगी तो थोड़ी देर वाद वो अपने आप ही बोल पड़ा, और क्या बोला? जान बड़ा ही अच्छा लग रहा है तो बॉस हैरान होगी कि ये क्या बोल रहा है, मुझे जान क्यों बोल रहा है तो जो उसको है, उसको गुस्सा तो आना नहीं था बॉस को उसने क्या किया, उसको रूम से बाहर निकाल दी उसने उसको रूम से बाहर निकाल दिया तो थोड़ी देर बाद फिर वापिस आ गया और फिर क्या बोल रहा है मान जाओ ना आप मैं आपकी प्यार में गिर चुका हूँ ऐसे बोल रहा है उसको तो उसको तो और ज़्यादा गुसा आ गया बोस को और उसने क्या बोला चल बाग यहां से और उसको बगा के वहां पे और जो गेट थरूम का उसको उसने लॉप कर लिए और आके बैठ डी और उसके बाद क्या हुआ बाहर जो नीली वर्दी होती है ना नीली वर्दी मतलब जो बोडिगार्ड होता है उसको तंग कर रहा है कि मुझे मिलवाओ बोस से तो बोडिगाड उसको कॉल कर रहा है बोस को तो बोस ने बोला कि एक नंबर का चिछ हो रहा है पता नहीं सेंटी हो रहा है मेरे पे ऐसे ही इसको बाहर का रास्ता दिखाओ इससे आपको याद हो जाएगा सारा का सारा कैसे सबसे पहले तो जो लड़का था उसका क्या था इंटर्व्यू था तो इंटर्व्यू से आजएगा आपका इंटर्व्यू द्वीब नकी उसके बाद है जो इंटर्व्यू ले रहा था वो कौन था वो एक नारी थी, नारी से क्या जाएगा, नार, नार से नार कॉंडम द्वीप आजाएगा, वो कुछ बोल ली रहा था, तो बॉक्स ने क्या समझा, शायद साउंड में प्रोब्लम होगी, तो उसने बोला लड़की को, तो साउंड से क्या जाएगा, साउंड द्वीप आजा अब जान बड़ा ही अच्छा लग रहा है तो जान से क्या जिए का जान लोवेंस तो जो बोस थी बोस हैराम होगी कि ए क्या बोड़ रहा है हैराम, हैराम से हैंडरी याद रहेगा हैराम हैंडरी, हैंडरी लोवेंस और वैसे वो उसके प्यार में पढ़ चुका था तो लव भी आ जाएगा लव से लोमेस भी आ जाएगा तो उसने क्या बोला था बाहर निकलो यहां से उसने उसको बाहर निकाल दिया था बाहर का मतलब आउट कर दिया था तो आउट से क्या जाएगा वाप्पीस वो फिर आया और फिर क्या बोला एक है मांजाओ ना मैं तुँ आपके प्यार में गिर चुका हूँ गिरना क्या हुतता है फॉल एफ ए डवल होता है ना फॉल किसी के लब में पड़ जाना फॉल हुता है तो लेंड फॉमियाप में ही। theft उसका ज्यादाधा गुस्त आगया तो उसको तो उसने क्या बولता, चल बागए यहांसे तो भाग्ना क्यां होता है совं सु वह क्या कर दिख दिवाले bodyguard को तंग कर रहा था नीली से क्या है नील भी पाजाए उसने उसको क्या बॉला boss नहीं कि इसको बाहर का रास्ता दिखा वो रास्ता मतलब route route ॉ-t e route route land तो उसने क्या बोला था एक नंबर का छोड़ा है पता नहीं ऐसे ही centi हो रहा है बेरे के तो सेंटी सेगा जिगा सेंटी मी, अब आप बोलोगे, ये तो छीक है, लेकिन हमें कैसे पता लगेगा कि अंडमां की हैं ये निकोबार की हैं तो जो छोड़ा था, जो रटका था, उसने जो वापिस आय था न दुबाना की बोला था ? मां जाओना, मैं आपके प्यार में गिर चुका, मां जाओ, मां कहां सी मत रहा है, अंतमान में आपको क्या किर रहा है, मां, तो ये आपका क्लिर हो गया, नेक्स्ट आपकर निको बार दूएक सुनू इसकी स्टोरी कुछ ऐसे है कि एक छोरा है और उसके साथ ही उसकी माँ है दोनों बाजार में गई है कुछ खरीदने के लिए तो जो छोरा था उसने एक कार देखी शोरूम में लगी हुई तो उसको वो पसंद आगी तो अपनी माँ को बोल रहा है कि मुझे ये कार चाहिए मैंने तो कार लेनी ही लेनी तो माँ बोली कंबल लेने के पैसे नहीं है और तो कार की बात कर रहा है कार की कीमत तुझे पता है क्या कितनी है तो कीमत क्या होता है कीम्रत तो प्राइस होता है तो उसके बाद वो बोला आठ सौंवार है मत दिला नहीं दिलानी तो मैं तो अपने दोस्तों के साथ आब पीने जाऊंगा आब क्या होता है शराब होती है जो की सेहत के लिए हानिकार के तो ये स्टोरी है और ट्रिक है तो उसके बाद क्या हुआ वो मा बोल ली एक मरूंगी पंच मरूंगी तेरे ज़्यादा ही बोल रहा है तो नौनवेज खाल है ना बहुत है आज गल तेरी ज़्यादा ही जुबान चल ली ये कैंची की तरह तो इससे आपको याद हो जाएगा कैसे था कुमारता में आपको मिल रहा है माता छोरे को क्या पसंद आई थी कार से कार निकोबार द्वीब एक तो ये भी याद रहेगा और ये स्टोरी किस की है कार निकोबार द्वीब की है यहाँ से ये भी याद रहेगा तो मा बोली कंबल लेने की तो पैसे नहीं है और तू कार की बात कर रहा है तो कंबल से केंबेल की खाड़ी है इसमें केंबेल में आपको कंबल मिलना है तुझे कार की कीमत भी पता है क्या कीमत कीम कि मोस की खाड़ी में आपको मिल रहा है कीमत यहां से उठ जाएगा आपका पगड़ लो गया कीमत क्या होता है प्राइस होता है तो यहां पे प्राइस चैनल भी है कई बाइस चैनल आजाता है कि प्राइस चैनल अंडवान में है या लक्षदीप में है या किस में है तो यहा सोम्ब्रेडो में आपको मिल रहा है Soam-b-r तो Sombrero Channel है यहां पर कि आप पेने जाओंगा आप कहा पर आपको मिल रहा है आप तो मा क्या बोले थी पंच मलूल यह अगा पंच सी श्चयर और रहा है आप ली नौइश खा लेना और कुछ मत पीना दू नौन मेट से नौन कावी ली और उसके बाल क्या बोलीती तेरी आजकर ज़्यादा ही जुबान चलने लगी है कैंची की तरह कैंची से क्या ज़ेगा कैचल कैचल द्रीव में आपको मिल रहे कैच, कैच से कैंची यह आपका प्रिए हो गया नेक्स है आपका लक्ष्रीव समू और इसकी जो स्टोरी है कुछ ऐसे है कि एक लड़का है दिसको उसकी मा नहीं कुछ काम दिया कि यह करके है तो थोड़ी बाद देर बाद वो उसकी रूम से गुजरने लगी तो वो मुबाई लेके बैठा ता अंदर तो मा बोली अंदर बैठा क्या कर रहा है तो वो बोला चैड कर रहा हूँ किस से? मित्तर से कौन सा मित्तर? कप्तान तो मा आई, मा बोली दिखाई हो उसने जल्दी से मुबाईर उसका खींच लिया और उसकी उपर क्या लिखा था? कलपना तो वो बोली ये कलपना कौन है तो वो बोला दीरे बोलो पिता जी सुन लेंगे मारी सेली है कान पर लगाऊंगी एक ये है तेरा लक्षय कि मतलब वो जो पढ़ रहा था तेरा लक्षय ये है, ये कर रहा है थो तो उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद इसमें क्या था हाँ उसमें जो काम दिया था न उसको जो उसने काम दिया था तो वो बोली चल रवाना हो जा यहां से चल चल गती पगड़ ले जल्दी तो वो बोलाए जा रहा हूं मुबाइल तो इदर कर अम्मी मुबाइल तो इदर कर वो कहते हैं नहीं मिलेगा बस पहले काम करके हैं तो यहां से आपको याद हो जाएगा सब कुछ कैसे सबसे पहले तो हमें बताए यहां पर एक स्टोरी किसकी है लड़के और मा की मा मतलब माता तो माता कहां से मल रहा है कौड मात कौड मात में आपको मात मिल रहा है, मात मतलब माता, तो कौड मात द्वीप आ गया, लड़का का में बैठा था, रूम के अंदर बैठा था, तो मा बोले, अंदर बैठा क्या कर रहा है, अंदर, अंदरोत में आपको मिल रहा है, अंदर, अंदरोत द्वीप हो गया, वो क्या बोला है चैट कर रहा हूं, चैट से चैट लट द्वीब, किस से मित्तर से मित्तर आपको मिल जाएगा बित्रा, बित्रा द्वीब में आपको बित्तर बत्र मित्तर, कौन सा मित्तर था कप्तान, कप्तान कहां से मिल जाएगा किलतान, किलतान द्वीब में आपको कप्तान का सम नो क्या बोला था दीरे बोलो पिता ची सुन लेंगी ठेटसी का ची अगया मा ज़ी it पर देली से सुहेली द्वीर है यहां पर, मा क्या बोली कान पर लगाओंगी कान से, कन्ना नौर में आपको कान मिल रहा है, रवाना होजा चल दी, रवाना, चैर बानोजी ने आपको यहां से मलना है, रवाना, रवाना होजा चल दी, गती पगड़ ले, गती, अगती, अगत अम्मी से क्या जिएका अमी में आपको अमी मिल रहे यह तीनों के आप जीप याद हो जाएंगे अब कुछ चोटियां हैं अंडमान और निकोबार में जो की फेमस हैं और यह पूचि भी जाती हैं उसको मैं आपको याद करवा देता हूं जासे कि सबसे पहली है हमारी सैंडल पीग जो की है उत्तरी अंड मानी कैसे याद करेंगे यहां पे क्या है हमारे पास सेंडल जो पहने वाला होता है न लड़कियों के और यहां पे क्या मिल रहे है आपको अंड अंड से क्या बना अंडा अंडे को क्या कहते हैं अंडे को कहते हैं जी एग इडबल जी एग और एग और एग होता है हमारा एगो एक होता है हमारा एगो तो जो लड़की थी उसका बोर्थण था तो वो उससे नराज हो गया तो लड़की बोली सैंडर मारूँ ही एक ज़्यादा eगो दिखा गो तो यहां से आपको आ जाएगा कि इगो से क्या बन जाएगा एक्ट एक्ट से आपका अंडा मतलब अंडमान तो हो गया तो सेंडर मारूनी उतार के उताएगी तो सही ना उतार के सी उत्री भी जाज रहेगा आपको नेक्स्त है आपका माउंट डियो गोली मतले अंडवान में है कैसी याद रहेंगे यहां पर आपको डियो गोली में आपको मिल रहे है ड़ लव डल मिल रहे है तो डल कहां से आएगा मतले है यहां पर मिल रहे है और मतले को हम इंग्रिश में क्या कहते हैं मतले को हम कहते हैं अंदमान कैसे आएगा कि मत्य भूम क्या बोलते हैं बीच भी तो बीच दो बीच लिख लो यहां पर बीच यहाँ पर फर्स जो लेटर है वो क्या है हमारा बै है और जो हमारी एक्जाम होते हैं उसमें जो उप्षन आते हैं कैसे आती है ए, बैस, आते है बैस आते है और बैसे पहले को मोन आता है ए आता है तो ऐसे कहाते हैं अंदमाना आजाएगा नेक्स है आपका माउंट कोयोगो दक्ष्णी अंदवान में है कोयोगो में आपको वर्ड पकड़ना है काम्याब कोई भी आदमी काम्याब होगा तो कैसे होगा पड़ लिखकर ही होगा जिसकी अच्छे नमर आई नहीं एसे तो है नहीं कि उसका एक्जाम में तो अंडा है अंडा आ गया और वो काम्याब हो गया तो ऐसा तो है नहीं यहां से अंडा तो आपको याल हो गया अब काम्याब को इंग्लिश में क्या कहते है सकसेस्फुल कहते है जो कहां से आता है ऐससे और दक्षन को क्या होते हैं साूथ, वो भी कहां से आता है ऐस इसे, तो यहां से दक्षन हो गया काम्याब हो गया नेक्स आपका माउंट हेलीयर दक्षणी अंदमा तो हेलीयर में आपको मिलना हर तो मा है उसका जो लड़का है वो बाहर से नौनवेज खाके आ गया तो मा बोल रही है कि तुझे हर गुरू ने दक्षना दी थी और तु बाहर से अंडे खाके आ गया तो यहां से आपको याद हो जाएगा कि तुझे हर गुरू ने हर से हैरियट हर गुरू ने दक्षना दक्षना दी थी सिर्फ दक्षनी याद रहेगा और तू बाहर से अंडे खाके आ गया सिर्फ अंडमानी याद रहेगा और लास्ट माला है माउंट थुलियर ग्रेट निकोबार में है कैसे याद करेंगे थुलियर में आपको मिल रहे है थल थल वर्ड मिल रहा है थल क्या होता है पृत्वी होती है थल हमारा और पृत्वी के ऊपर क्या बने होती है हमारे गर बने होती है मकान बने होती है और मकान में क्या लगा होता है चोरी ना हो जाए इसके लिए गेट लगा होता है ना गेट तो यहां से क्या जाएगा गेट झाल झाल